एक्ट्रेस Mouni Roy की बात करें तो उन्होंने एक इंटरव्यू में Bhagavad Gita के बारे में कुछ कहा है। क्या है उनका कहना, आइए करते हैं बात। हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक और आप देख रहे हैं Boogle Bollywood. दोस्तों, एक्ट्रेस Mouni Roy की बात करें तो उन्होंने एक इंटरव्यू में किया है रिवील कि लॉकडाउन से पहले उन्होंने Bhagavad Gita को पढ़ना शुरू किया था और उनका कहना ये है कि इंडिया के हर एक स्कूल में syllabus का पार्ट होना चाहिए Bhagavad Gita को। और तो और उनका ये भी कहना है कि सिर्फ स्कूल के बच्चे ही नहीं, आम लोगों को भी Bhagavad Gita पढ़नी बहुत ज़रूरी है। इसको एक धार्मिक किताब की तरह ना लिया जाए, बल्कि आपके हर सवाल का जवाब आपको इस किताब में मिलेगा। Mouni Roy की बात करें तो उनका कहना यह है कि लॉकडाउन से पहले उनकी किसी फ्रेंड ने उनको रिकमेंड की थी Bhagavad Gita और उन्होंने इसको धीरे धीरे पढ़ना शुरू किया और जैसे ही Mouni Roy ने Bhagavad Gita को पढ़ा वैसे ही Mouni Roy की पर्सनैलिटी बिल्कुल ही बदल गई। उनका कहना यह है कि बचपन में उन्होंने Bhagavad Gita का सार तो पढ़ा था, लेकिन तब उनको ये समझ नहीं आया, लेकिन जैसे मैच्योरिटी आई और अब उन्होंने Bhagavad Gita को पढ़ा और अब उनको बहुत कुछ देखने और सीखने को मिला है, इसलिए उन्होंने रिकमेंड किया है सबको कि श्रीमद् Bhagavad Gita को सबको पढ़ना चाहिए। और अगर हम Mouni Roy के करियर की बात करें तो उनका कहना यह है कि एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग है और वो कहती हुई नज़र आई हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा तनाव है। उनका कहना यह है कि अगर हम Bhagavad Gita को पढ़ते रहेंगे तो हमारे सवालों के जवाब हमको मिलते रहेंगे और हमारा पीस ऑफ माइंड भी हमारे साथ रहेगा। और अगर हम उनकी मूवीज़ और वेब सीरीज़ की बात करें तो आपने उनको फिल्म गोल्ड, रॉ और लंदन कॉन्फिडेंशियल में ज़रूर देखा होगा और उनके आने वाला प्रोजेक्ट है ब्रह्मास्त्र। और अगर हम Mouni Roy की पर्सनल लाइफ की बात करें तो वो जल्द ही शादी कर सकती हैं दुबई रहने वाले सूरज नाम्बियार के साथ। तो दोस्तों, आपकी क्या राय है Mouni Roy के इस इंटरव्यू पे? आप अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा और बॉलीवुड के साथ यूं ही जुड़े रहने के लिए देखते रहिएगा हमारा चैनल जिसका नाम है Boogle Bollywood.